दोस्तों आज हम बनाएंगे एक बहुत हेल्दी टेस्टी चटपटी सी रेस्पी इसे आज हम बनाएंगे साबूत मूंग से इसकी जगा आप चना दाल भीगो कर ले सकते हैं तो आधी कप मैंने ये मूंग दाल ली है भीगो लिया है तीन चार घंटे पहले और एच्छे से फ मैंने तोड लिया है और 5-6 लैस्टी की कलिया इसके साथ ही हम डाल देंगे एक बड़े साइज का प्याज इसे मैंने मोटा मोटा काट लिया है छे साथ इसमें मैं करी पत्ते डाल रही हूं इन्हें बनेंगे तो बहुत यादा हमें ब्राउन नहीं करना है बस हलका ही भुन दाल दे सकते हैं बट इससे नास्ता बहुत ही घेलती वह प्रोटीन से भरपूर बनेगा इसे हम डाल कर चला लेंगे थोड़ी देर और इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक मोटा मोटा कटा हुआ टमाटर अब हम इसमें एक चमच नमक डालेंगे एक चमच धनिया पौडर और आधा चमच में इसमें लाल मिर्च पौडर डाल रही हूँ अगर ज्यादा तीखा पसंद ना करते हूँ तो लाल मिर्च पौडर को इसकिप कर देजेगा अब इसमें जाएगा एक चौथाई चमच गरम मसाला पौडर इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और फ्लेवर बढ़ जाएगा इस टेस्टी का तो इन सभी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे बस सौफ्ट होने तक हम इन्हें पकाएंगे तो दो मिनाट तक हम इन्हें ऐसे भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे तो बस कच्छा फ्लेवर निकलने तक ही इन्हें हम इन्हें भूना है और अब हम कैस बंद कर देंगे जब तक यह ठंडे होंगे तब तक हम बाकी की त्यारी कर लेते हैं यहां मैंने डेड़ कप गेहु का आटा लिया है इसमें एक चोथाई चमश नमक डाल देंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स करके हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर जैसे घर में चपाती के लिए आटा गूतते हैं ठीक वैसे ही हम इसे गूत लेंगे अब हम आटे को ढग कर रख देते हैं सेट होने के लिए तो जब तक हमने आटा गूता तब तक ये मिस्टर भी ठंड़े हो गये हैं अब हम इने जार में डाल देंगे अब हम इने पीश लेंगे तो बीना पानी डाले हमें इने पीशना है और ये देखिए इस तरह से दरदरा पीशेंगे बहुत महीन नहीं करेंगे इसे एक बाउल में ट्रास्फर कर लेते हैं तो इधर आटा भी सेट हो गया है अब हम इसमें से थोड़ा सा आटा हाथ में लेंगे और इसे रोल कर लेंगे और इस तरह से रोटी की लोई से थोड़ी थोड़ी मैंने बड़ी लोई रखी है और इसमें से हम पांच लोई बना लेंगे अगर घर में आटा गूता हो उससे भी आप बना सकते हैं तीन लोई भी या चार लोई भी बना कर आप इस नास्ते को बना सकते हैं, तो यहाँ पर मैंने पांच ये आटे की गोल-गोल लोईया बना ली हैं, थोड़ा सा मैंने सुखा आटा लपेटा है और इसकी हम एक रोटी बेल लेंगे, जैसे हम रोटी बेलते हैं वैसे ही बेलें और पांचों लोईयों की रोटियां हम इस तरह से बेल-बेल कर प्लेट में रख लेंगे अब हम एक बेली हुई रोटी सर्फेस पे रखेंगे और इसके उपर ये मुग मसाला मिस्रड रखेंगे तो मैं इसमें दो चम्मच भर-भर के डाल रही हूँ और इसे हम अच्छे से चारू तरफ फैल आलेंगे अब इसके उपर एक और बेली हुई रोटी रखेंगे और इसके उपर भी ये मुग मसाला मिस्रड डाल देंगे और इस तरह से फैल आलेंगे तो एक के उपर एक इस तरह से परत दर परत हम पाचो रोटी इस तरह से रख कर और इस पे ये मसाला डाल कर और फैला लेंगे चारो तरफ अच्छे से तो अंत में हम इस बेली हुई रोटी को इसके उपर रखेंगे और दोनों तरफ से फोल्ड कर लेंगे हाथ से दबा लेंगे और थोड़ा इसे चप्टा करके ऐसे लंबा कर लेंगे तो देखे इस तरह से मैंने इसे एक pocket की तरह बना लिया है अब हम एक जाली वाला बरतन लेंगे उसमें oil लगा लेंगे इसके उपर हम pocket रखेंगे और इसके उपर भी थोड़ा सा हम oil grease कर लेंगे अब चलते हैं gas की तरफ तो gas पर मैंने पानी रखाये गिलास गरम होने के लिए एक बड़े बरतन में इसके उपर ये छणनी रख देंगे और इसे ढख कर 12 मिनट तक पकाएंगे 12 मिनट हो गया है gas पंत करेंगे और इन्हें हम नीकाल कर ठंड़ा होने के लिए रख देंगे तो ये अच्छे से ठंड़ा हो गया है अब हम इसे एक plate में निकाल लेते हैं और इसे काट कर दिखाते हैं तो हम बीश से इसे काट रहे हैं अंदर तक अच्छे से पक गया है अब हम इन्हें छोटा छोटा काट लेंगे इस तरह से इन्हें फ्राई करने के लिए मैंने एक पैन में एक चम्मश ऑल डाला है इन्हें गरम होने देंगे और गरम होने के बाद हम इसमें एक चम्मश तिल डालेंगे तिल की जगा आप फ्राई का भी इस्तमाल कर सकते हैं और आधा चमच इसमें लाल मिर्श पॉडर डाल कर और इसे हम इस तरह से फ्राई करेंगे अच्छे से क्रिस्प होने तक हीने सेकेंगे दोनों तरफ से उलट पलट कर सेक लेंगे तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और बहुत ही क्रिस्पी बने है इस तरह से ये मूं की रिस्पी आप एक बार चरूर ट्राई करके देखिएगा कि हूँ और मूं की ये रिस्पी आपको बहुत पसंद आएगी बहुती स्वाधिष्ट चटपटी सी क्रिस्पी रेस्पी है इसे टोमेटो सॉस के साथ या धनी की चटनी के साथ सर्फ करिए बहुत अच्छे लगते हैं आप इने ब्रेकफास्ट में लंच में या शाम के टी टेम स्नैक्स के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं रेस्पी पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा और आप मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलिएगा फिर मिलते हैं एक नई रेस्पी के साथ धन्यवाद